So hi guys, welcome to Oliveboard SSC and railways channel. मैं आप सभी लोगों का साइंस फैकल्टी और uh, सभी मेरे भाइयों का, सभी लोगों का बहुत ही तहे दिल से आज की आपकी इस शानदार क्लास में स्वागत करता हूं। हमने एक नया सीरीज़ स्टार्ट किया था इसी हफ्ते से, मंडे से, जिसमें हमने साइंस का निचोड़ एक तरह से अपना सीरीज़ स्टार्ट करा था। बहुत शानदार शानदार हमने सवाल करे और आज की भी क्लास में बेहतरीन सवाल आपको मिलने वाले हैं जो कि बिल्कुल एग्जाम रेलेवेंट हैं और इसी से रिलेटेड जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देता हूं उन सारी चीज़ों को भी आप ध्यान से समझिएगा। सारी चीज़ें आपके पेपर के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर? चलिए तो स्टार्ट करते हैं सेशन को और धीरे धीरे थोड़ी सी बातें करते हैं, फिर इसके बाद शुरुआत करेंगे क्लास को। आप सभी को पता है Oliveboard is famous for banking examinations. RBI assistant का आपका यहाँ पे कोर्स लॉन्च है जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ 45%, ठीक है। और यहाँ पे आप बैंकिंग सुपर एलिट, अगर आप सारे कोर्सेज से परेशान हैं तो आप बैंकिंग सुपर एलिट ज्वाइन करिए और शानदार तरीके से आप सारे बैंक कोर्सेज का फ़ायदा वहाँ पे ले सकते हैं। नाइन्थ और टेंथ मई को आप सभी को पता है आपका लेवल फोर और लेवल सिक्स का RRB NTPC CBT two exam होने जा रहा है। तो सभी स्टूडेंट्स को मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशंस और सभी लोग एकदम बढ़िया से देना, बेस्ट ऑफ लक सभी लोग को, अच्छे से पेपर देना। थोड़े दिन बाद आपका पेपर है, नौ से दस दिन बाद। कोशिश करिए अपने सेंटर पे पहुंच जाइए, आपका सेंटर काफ़ी दूर है और बहुत सारे बच्चों का जो नॉर्थ के बच्चे हैं उनको साउथ मिला है, तो बढ़िया से अपना टिकट्स वगैरह कर लीजिए, अरेंजमेंट कर लीजिए। कोशिश करिए एक दिन पहले, एक से दो दिन पहले आप सेंटर पे पहुंच जाएं अपने, ताकि लंबी जर्नी रहेगी तो थोड़ा बहुत वहाँ पे आप थके भी रहेंगे, तो एक दिन का प्रॉपर रेस्ट लीजिए और फ्रेश माइंड से अपना पेपर दीजिए। बाकी स्टूडेंट के लिए जो मेरे भाई हैं लेवल टू, थ्री और फाइव वाले, अभी आपकी एग्ज़ाम डेट नहीं आई है, अभी आपकी एग्ज़ाम डेट नहीं आई है, यानी आपके पास अभी प्रिपरेशन का टाइम है, आपको मॉक टेस्ट लगाने का टाइम है, बहुत सारे मॉक टेस्ट आपको लगाने हैं। तो आप मॉक टेस्ट के लिए सौरभ कोड का इस्तेमाल करिए और मैक्सिमम डिस्काउंट लीजिए Oliveboard मॉक्स में। सबसे बेहतरीन मॉक्स Oliveboard के हैं पूरे मार्केट में। वाकई में अगर आप एग्जाम क्लियर करना चाहते हैं तो आप मॉक टेस्ट जरूर दीजिएगा। Science by Saurabh sir, सभी मेरे भाई को पता है, टेलीग्राम ग्रुप है जहां पे आपको पीडीएफ्स मिलती हैं। Oliveboard SSC, Oliveboard का ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप है जहां पे आपको सारी इंफॉर्मेशन Oliveboard से रिलेटेड मिल जाती हैं। Ajay Chauhan and Jaipal Kumari, good morning सभी को, गुड मॉर्निंग यार। आ जाओ फटाफट, चलो तो स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल तुम्हारे स्क्रीन पे आ चुका है, अब यहाँ से क्लास आपकी नहीं रुकेगी। मैं एक बार सेशन को शेयर कर देता हूँ ताकि सभी मेरे भाई बहन लोग, सभी लोग के पास तक बात पहुँच जाए कि क्लास स्टार्ट है, और फिर इसके बाद सारी बातें अपन बीच में करते चलेंगे। पहला सवाल आप सभी के स्क्रीन पे ये रहा, आराम से पढ़िए, आंसर सभी के आते रहने चाहिए, है ना। चलो तो मैं एक बार शेयर कर दिया सेशन को, अब एक बार सबको बता देते हैं, है ना।
तब तक आप लोग सवाल पढ़िए। चलो बहुत ही बढ़िया, तो सेशन मैंने डाल दिया है ग्रुप्स में, जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो धीरे धीरे आ जाएंगे। पहला सवाल आप सभी की स्क्रीन पे, सही मैच यहाँ पे कराना है। बहुत ही अच्छा सवाल से शुरुआत कर रहे हैं। सेलेक्ट द करेक्ट मैच, सही मिलान का चयन करें। पहला है गिल्स, जो कि ब्लड कैपिलरी से मैच करवा रहे हैं, लंग्स एल्वोलाई यानी वायु कोष्ठिका, लीव्स पत्तियां यानी लेंटिकल से मैच्ड है, और जड़ आपका स्टोमेटा के सामने दिखा रहा है। आप बताइए सही सुमेलित कौन सा है। चौथा वाला तो सीधे सीधे गलत है, जो स्टोमेटा होता है ये पत्तियों में पाया जाता है, ना कि जड़ों में पाया जाता है, तो चौथा वाला तो गलत है। पत्तियों में लेंटिकल्स बिल्कुल ये वाला करेक्ट दिख रहा है, फेफड़े में एल्वोलाई होता है ये भी सही दिख रहा है, और आपके गलफड़े में किसी भी तरह की रक्त कोशिकाएं ब्लड कैपिलरीज नहीं पाई जाती, तो पहला वाला भी गलत है। सेकंड और थर्ड हमारा सही है, यानी कि आपका ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन। आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन, सेकंड और थर्ड वाला आपका करेक्ट है। आपको भी पता है हमारे लंग्स में, हमारे लंग्स में क्या पाया जाता है आपका आ, बेसिकली एल्वोलाई, जिसे कहते हैं वायु कोष्ठिका, वो पाई जाती है। और जो पत्तियां होती हैं वो लेंटिकल्स से अटैच्ड होती हैं। लेंटिकल्स क्या होते हैं, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो लेंटिकल्स जो होते हैं ये छोटे छोटे छिद्र हुआ करते हैं ना तने में, जो आपकी स्टेम्स होती हैं इनमें छोटे छोटे स्पोर्स होते हैं, इनको बोला जाता है लेंटिकल्स। और यहीं से आपकी जो है वो क्या होती है, पत्तियां आपकी जुड़ी होती हैं, ठीक है। तो लेंथ आपका ये करेक्ट मैच्ड है, लेंटिकल्स और लीफ आपका यहाँ पे करेक्ट यहाँ पे मैच हो जाएगा। क्लियर है, यहाँ पे करेक्ट मैच हो जाएगा। तो सेकंड और थर्ड आपका करेक्ट आंसर होगा, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। गौतम मेरे भाई गुड मॉर्निंग, सभी को गुड मॉर्निंग यार, है ना, सभी को गुड मॉर्निंग। जितने भी लोग हैं थोड़ा लाइव चैट में आ जाओ, थोड़ा लाइव चैट में बने रहा करो। अगले सवाल पे बढ़ते हैं, पौधों में मौजूद बीजाणु बनाने वाले पिंड क्या कहलाते हैं? Spore forming bodies present in plants are called. पौधों में मौजूद बीजाणु बनाने वाले पिंड क्या कहलाते हैं? आइज, बर्ड्स, सोरी या स्पोरेंजियम? सही सही बताइएगा आंसर, फटाफट आंसर आना चाहिए। बढ़िया से एक बार लाइक करो पहले तो सभी लोग, है ना, बढ़िया से एक बार क्लास को लाइक करो, बढ़िया से एक बार शेयर करो और फिर आंसर करना शुरू करो। बताओ बीजाणु बनाने वाले पिंड क्या कहलाते हैं? इनको कहले, कहते हैं स्पोरेंजियम। क्या कहते हैं इनको? स्पोरेंजियम। अगर बात चल रही है यहां पे स्पोर की, स्पोर किसमें बनते हैं? ऐसे पौधे में जहां पे आपका बीज नहीं हुआ करता, बीज नहीं हुआ करता। जैसे कि आपका अगर मैं एग्जांपल दूं तो क्या हो जाता है, ब्रेड माउल्ड, जिसको हम क्या कहते हैं, राइजोपस कहते हैं। ये एक प्रकार का क्या होता है, कवक यानी कि फंगस है। ये क्या है आपका ब्रेड में पाया जाने वाला फंगस होता है। जो आप ब्रेड खाते हो उसका ये फंगस है जिसे कहते हैं राइजोपस फंगस, ठीक है। इनके पास बीज नहीं होता, ना ही इनके पास किसी भी तरह का फ्लावर होता है। आपने देखा होगा अगर चार पांच दिन के लिए ब्रेड छोड़ दिया जाए तो उसके ऊपर ग्रीन लेयर जम जाती है, ब्रेड आपकी खराब हो जाती है। वो क्यों होती है? इस राइजोपस फंगस के कारण। और इसमें होता है स्पोरेंजियम, है ना, ये जो बॉल दिख रहा ना, यही होता है स्पोरेंजियम, जिसमें स्पोर्स आपके क्या होते हैं, स्पोर्स उत्पन्न होते हैं, बीजाणु उत्पन्न होते हैं, और इसी से ये फंगस क्या करता है, ग्रोथ करता है। क्या करता है, ग्रोथ करता है। आंसर हो जाएगा स्पोरेंजियम, डी ऑप्शन। शानदार शानदार सवाल है, थोड़ा फोकस होके पढ़ना तभी समझ में आएगा, तभी मजा आएगा, ठीक है। आगे बढ़ जाओ। Which of the following element will form an acidic oxide? निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक अम्लीय ऑक्साइड का निर्माण करेगा? निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक अम्लीय ऑक्साइड का निर्माण करेगा? An element with atomic number 7, an element with atomic number 3, an element with atomic number 12 और an element with atomic number 19। कौन सा अम्लीय ऑक्साइड का निर्माण करेगा? अवंतिका गुड मॉर्निंग। चलिए फटाफट आते जाओ यार, आंसर करो थोड़ा। तुमको लाइक वाइक नहीं करना होता है क्लास में, है पढ़ना नहीं है। चलिए फटाफट करो, बताओ बताओ आंसर बताओ। तीसरे का ए ऑप्शन कर रहे हैं कुछ लोग, मुकेश बोल रहे हैं बी ऑप्शन। देखिए सिंपल सी बात है, मैंने कई बार ये बात बताई है, मैंने कई बार ये बात कहा है कि अगर हम बात कर रहे हैं अम्लीय ऑक्साइड की, किसकी बात कर रहे हैं? अगर हम यहां पे बात कर रहे हैं अम्लीय ऑक्साइड की, तो आपको पता है कि जो अम्लीय ऑक्साइड होता है ये क्या होता है, एसिडिक इन नेचर होता है, अपने नाम से ही बता रहा, एसिडिक ऑक्साइड की बात कर रहे हैं। और मैंने बताया था ये किससे बनता है, आपका क्षार से बनता है। किससे बनता है? आपका जो बेस से बने हुए ऑक्साइड होते हैं, जो क्षार से बने हुए ऑक्साइड होते हैं वो अम्लीय होते हैं, ठीक है। सॉरी क्या बोल रहा हूं, नॉन मेटल से बने हुए जो ऑक्साइड होते हैं, माफ करिएगा <laughs> माफ करिएगा सॉरी, हाँ यहाँ पे जो नॉन मेटल से बने हुए ऑक्साइड होते हैं, नॉन मेटल्स यानी अधातु से बने हुए जो ऑक्साइड है वो एसिडिक प्रकृति के होते हैं, और जो आपके मेटल्स यानी धातु से बने ऑक्साइड होते हैं वो बेसिक क्षारीय प्रवृत्ति के होते हैं। अब आपको यहाँ पे देखना है कि ये एटॉमिक नंबर में सात तीन बारह उन्नीस में कौन सा मेटल है, कौन सा नॉन मेटल है। सेवन नंबर क्या होता है, नाइट्रोजन होता है। तीन नंबर क्या होता है, हाइड्रोजन हीलियम लिथियम होता है, जो कि मेटल है, तो ये तो होगा नहीं। बारह नंबर क्या होता है, बारह नंबर क्या होता है, पोटेशियम होता है, सोडियम पोटेशियम, है ना। और उन्नीस नंबर क्या होता है, उन्नीस नंबर आपका क्या हुआ करता है ये भी बताओ। उन्नीस नंबर वाला जो होता है पीरियोडिक टेबल में आ, सॉरी हाँ उन्नीस नंबर तो शायद वो होता है ना, एक second, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen और फ्लोरीन और नियॉन, सल्फर। एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ यहाँ पे तुम्हारा पीरियोडिक टेबल में याद करो बारह नंबर किसका होता है भाई, बताओ फटाफट, बारह नंबर किसका होता है यार, मेरे को अभी अभी दिमाग से मेरे उतर रहा है। आ, रुक जाओ रुक जाओ सोचने दो। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium. Magnesium यार क्या भूल रहा हूं मैं, बारह नंबर हो गया मैग्नीशियम, है ना, मैग्नीशियम। और इसके अलावा ये क्या हो जाता है आपका पोटेशियम, उन्नीस क्या हो जाता है पोटेशियम का, यानी ये भी मेटल है, ये भी मेटल है और ये भी आपका मेटल है। आंसर क्या हो जाएगा ए ऑप्शन। आंसर क्या हो जाएगा ए ऑप्शन। नाइट्रोजन क्या होता है, नॉन मेटल होता है, और ये क्या बनाएगा, एसिडिक ऑक्साइड बनाएगा। ठीक है, चलो थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था मैं, आगे बढ़ जाओ। अगला सवाल है यहां पे कि अम्लीय प्रकृति बढ़ने का सही क्रम क्या है, the correct order of increasing acidic nature. चार ऑप्शन दिए हैं, चारों आपके सामने ऑक्साइड दिए हुए हैं, आपको बताना है अम्लीय प्रकृति बढ़ने का नेचर क्या होता है। क्लियर है? हाँ बिल्कुल करेक्ट आंसर है सभी का, है ना। चलो, अम्लीय प्रकृति बढ़ने का सही यहां पे क्रम क्या है, मतलब कि आपका सबसे ज्यादा एसिडिक कौन होगा, सबसे कम एसिडिक कौन होगा, ये बता दो। तो देखो याद रखना हमेशा कि आपका सी ऑप्शन यहां पे पहली बात तो करेक्ट आंसर हो जाएगा, पहली बात सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अब ये क्यों ऐसा होगा, क्यों ऐसा होगा, ये बात याद रखना। यहां पे आपका पहले है एल्यूमिनियम का ऑक्साइड, फिर है आपका सिलिकॉन का ऑक्साइड, फिर है आपका फास्फोरस का, और फिर है आपका सल्फर का ऑक्साइड। तो एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, फास्फोरस और सल्फर का ऑक्साइड है, यानी हम इस दिशा में जा रहे हैं पीरियोडिक टेबल में, हम इस डायरेक्शन में पीरियोडिक टेबल में जा रहे हैं। तो आपको याद रखना है कि non metallic character, non metallic character increase होता है। क्या होता है? नॉन मेटेलिक कैरेक्टर, है ना, नॉन मेटेलिक कैरेक्टर आपका क्या होता है, इंक्रीज होता है। और जैसे जैसे आपका अधातु का, अधातु का जो कैरेक्टर है वो जैसे जैसे बढ़ेगा, वैसे वैसे जो भी ऑक्साइड है उसकी अम्लीयता या उसकी अम्लता, उसकी एसिडिटी बढ़ती जाएगी, उसका एसिडिक नेचर बढ़ता हुआ चला जाएगा। आपको पता है एल्यूमिनियम और सिलिकॉन ये दोनों तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, है ना, तो ये सीधी बात है पीछे रहना चाहिए। और फास्फोरस और सल्फर नॉन मेटल है, तो ये आपके क्या हो जाएंगे, ज्यादा अच्छे ऑक्साइड हो जाएंगे। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है यहां तक? सी ऑप्शन बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ जाएं, चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे ये देख सकते हैं आप पीरियोडिक टेबल है ना, पीरियोडिक टेबल में ये बात याद रखिएगा कि आप पी ब्लॉक हैं, है ना। जैसे यहाँ पे देखिए पी ब्लॉक है ना, तो यहाँ पे आपका क्या है, एल्यूमिनियम, ये देखिए एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, फास्फोरस और सल्फर। क्लियर है। तो आप जैसे जैसे इस दिशा में जाएंगे आपका नॉन मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ेगा, है ना, नॉन मेटेलिक कैरेक्टर आपका बढ़ेगा जैसे जैसे आप इधर पे आ, लेफ्ट से राइट डायरेक्शन में आएंगे पी ब्लॉक में। ठीक है, याद रखना ये सारी बातें, अरे इंपॉर्टेंट हैं, छोटी छोटी बातें हैं लेकिन इंपॉर्टेंट है। चलो एक बार बढ़िया से लाइक वाइक करो यार, तुम लोग तो ऐसा लग रहा है कि क्लास में हो ही नहीं है, नहीं करोगे आज, बिल्कुल लाइक वाइक करने के मूड में नहीं हो वीडियो को। अगला सवाल है, an object moving with a uniform velocity of 4 metre per second has kinetic energy of 120 joule, find the mass of the object. बड़ा आसान सा सवाल है, बोला है 4 मीटर प्रति सेकंड के एक समान वेग से गतिमान किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा 120 जूल है, वस्तु का द्रव्यमान ज्ञात करिए। सभी सभी बताओ। अरविंद पटेल, राम राम मेरे भाई, आ जाओ यार फटाफट। प्रमोद, अवंतिका, सभी लोग को गुड मॉर्निंग है यार। 15 किलोग्राम आंसर होगा, शानदार तरीके से 15 किलोग्राम आंसर होगा भैया। दुनिया का वो पता है, नाइजीरिया युगांडा तक में ये बात फैली हुई है इस वक्त कि काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला इस समय चल रहा है वो है हाफ एम वी स्क्वायर, और यही फॉर्मूला चलेगा तो 120 दी है काइनेटिक एनर्जी, हाफ द्रव्यमान तुम्हें निकालना है, गति वस्तु की दी हुई है 4, उसका वर्ग कर दो 16, 2 से जाएगा 8 बार और 8 से 120 कटेगा 15 बार, तो यहां से द्रव्यमान तुम्हारा जो आएगा निकल के कितना आएगा, 15 किलोग्राम आएगा। बड़ा आसान सा था, है ना, कुछ भी नहीं लगता मुझे कि इसमें किसी को डाउट है। अगर किसी को इस सवाल में भी डाउट था, उस सवाल का भी आंसर नहीं आया था, तो थोड़ा सा चुल्लू भर पानी भी ढूंढो, घर में इधर उधर मिलेगा, है ना, नाक डुबाना है उसमें आपको अपनी। अगला सवाल है, who discovered the relation between potential difference and current. भैया ये सवाल का सबका आंसर आना चाहिए, मैं देख रहा हूं एक एक बच्चा का देख रहा हूं, सभी का आंसर आना चाहिए इस सवाल का, जितने लोग देख रहे हैं। ओमकार नमस्ते मेरे भाई, आजा फटाफट, चलो लाइक और शेयर करते रहो यार, है ना, जुड़ते रहने चाहिए बच्चे लोग। विभांतर और करंट के बीच का संबंध का खोज किसने किया था, न्यूटन, ओम, पास्कल या टेस्ला? किसने किया था भैया? ओम्स ने किया था, और इसी को कहते हैं ओम्स लॉ। इसी को क्या कहते हैं, ओम्स लॉ। विभांतर, पोटेंशियल डिफरेंस और करंट के बीच में इन्होंने ही रिलेशन स्थापित किया था। आपने देखा होगा सिंपल सा, जब हमें स्कूल में पढ़ाया जाता था तो यहाँ पे बैटरी लगी है, बोला जाता अगर किसी परिपथ में, किसी विद्युत परिपथ में, किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में अगर एक आपका रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध लगा है और एक बैटरी लगी है, एक बैटरी लगी है और उसमें करंट आई, उसमें धारा आई प्रवाहित हो रही है, फ्लो हो रही है, तो वहां पे विभांतर करंट और रेजिस्टेंस के बीच का रिलेशन क्या था, आई बराबर भी आई बराबर भी बटे आर, या डायरेक्ट इन्होंने कहा था, जॉर्ज साइमन ओम ने कहा था कि जो विभवांतर है वो करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। क्या बोला था कि जो विभवांतर है वो करंट के समानुपातिक होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट हटाएंगे तो एक आपका आएगा यहां पे कांस्टेंट, प्रोपोर्शनल का साइन हटाएंगे, जो कांस्टेंट आएगा उसे बोला गया विद्युत प्रतिरोध, electrical resistance of that circuit, उस विद्युत परिपथ का आपका इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस बोला गया। क्लियर है? तो ओम ने यह काम किया था। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलो आगे आ जाओ मेरे भाई अगले सवाल पे। हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यानी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निम्नलिखित में से किसके समान है? बहुत अच्छा सवाल है, बढ़िया सवाल है, सोचने वाला सवाल है। The electronic configuration of hydrogen is similar to which of the following? Alkaline earth metals, inert gas, alkaline metals या हेलोजन। बताओ, बहुत बढ़िया सवाल है, ध्यान से पढ़िएगा। Electronic configuration of hydrogen is similar to which of the following? क्षारीय पृथ्वी धातु, अक्रिय गैस, क्षारीय धातु या हेलोजन। बताओ भैया, बताओ फटाफट। सेवेंथ का अल्कलाइन मेटल्स, अल्कलाइन मेटल्स, बिल्कुल अल्कलीय मेटल, बहुत ही शानदार, अल्कली मेटल तुम्हारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया, अल्कली मेटल यानी क्षारीय धातु आपका करेक्ट आंसर होगा। क्यों करेक्ट आंसर होगा? क्योंकि सर आपका हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो होता है वन एस वन, यानी कि आखिरी कोशिका में, लास्ट सेल में एक ही इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, लास्ट सेल में एक ही इलेक्ट्रॉन आपका पाया जाता है। यानी कि अब ऐसे हमें एलिमेंट्स चाहिए जिनके लास्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन मौजूद हो। तो अगर हम यहाँ पे अपना पहला ग्रुप देखें, आवर्त सारणी पीरियोडिक टेबल का अगर तुम पहला ग्रुप देखोगे मेरे भाई, तो वो अल्कली मेटल ग्रुप होता है जिसमें lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रांसियम होता है। अगर आप इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखेंगे तो लिथियम का होता है टू वन, सोडियम का होता है टू एट वन, यहां पे भी वन है, पोटेशियम का टू एट एट वन, रूबिडियम का to eight eight eighteen one, और आपका इसी तरह से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बढ़ता जाएगा। लेकिन लास्ट में अगर आप देखोगे तो सब जगह क्या है, एक ही इलेक्ट्रॉन बचा है, यानी कि इनका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है किससे मेल खाता है, हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से मेल खाता है। क्लियर है? यहां तक तुम्हें बात समझ में आती है, सारी बात समझ में आती है, दिमाग में जा रहा है जो पढ़ा रहा हूं, मेरी तरफ देख के बोलो, जा रहा है दिमाग में जो पढ़ा रहा हूं, ठीक है। फोकस करना, लाइक और शेयर करते रहना, ठीक है। चलो अगले सवाल पे बढ़ो, फोकस करो। बताओ भैया, थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए क्या आवश्यक है? What is essential for the synthesis of thyroxine? Thyroxine के संश्लेषण के लिए यानी थायरॉक्सिन के बनने के लिए, उसके निर्माण के लिए, उसके सिंथेसिस के लिए क्या चीज इंपॉर्टेंट होती है? आयरन, आयोडीन, सोडियम या कैल्शियम? एट्थ का बी ऑप्शन बताओ, बताओ फटाफट। आयोडीन सभी मेरे भाई कर रहे हैं आयोडीन, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, iodine will be the right answer, बिल्कुल करेक्ट आंसर, कोई डाउट नहीं है कि आयोडीन करेक्ट आंसर नहीं है। अब क्यों? अगर कोई बच्चा ये जानता है कि थायरॉक्सिन क्या है, थायरॉक्सिन क्या है मेरे भाई? एक प्रकार का हार्मोन है। कहां से निकलता है? थायराइड ग्लैंड से निकलता है। थायरॉक्सिन कहां से निकलता है? थायराइड ग्लैंड से निकलने वाला हार्मोन है। और आपको पता है, आपको पता है ये गर्दन में पाई जाने वाली एक तितली के आकार की ग्रंथि है। और अगर आयोडीन की कमी हो जाती है तो गोइटर यानी गंठमाला नाम का एक रोग होता है जो कि थायराइड ग्लैंड के बड़े होने को दर्शाता है, है ना। और आयोडीन ही, आयोडीन ही थायरॉक्सिन के निर्माण में मदद करती है ताकि जो आपका थायराइड ग्लैंड है उसकी स्वास्थ्य बना रहे, उसका स्वास्थ्य बना रहे। आप देखिए ये है आपकी थायराइड ग्लैंड, देख रहे हो तितली के आकार की दिख रही है, ये आपको दिख रही है तितली के आकार की ग्रंथि। किस तरह होती है? तितली के आकार की बटरफ्लाई शेप्ड ग्लैंड। कहां पाई जाती है मेरे भाई, कहां पाई जाती है? ध्यान से देखो इसमें, ये पाई जाती है हमारे गर्दन में। कहां पाई जाती है? गर्दन में, ठीक है। और एनलार्जमेंट ऑफ थायराइड ग्लैंड, जब इसमें सूजन आ जाता है, जब ये बड़ी हो जाती है तो एनलार्जमेंट है ना, जो डिसीज होती है एनलार्जमेंट ऑफ थायराइड ग्लैंड, जो बड़े हो जाने पर इसमें रोग होता है, एनलार्जमेंट ऑफ थायराइड ग्लैंड, उसको हम क्या कहते हैं? उसको मेरे भाई कहते हैं गोइटर डिसीज, है ना। क्या कहते हैं? गंठमाला डिसीज या गोइटर डिसीज कहते हैं। ये आयोडीन की कमी से ही होती है। क्लियर है? याद रखिएगा। किस चीज में इंपॉर्टेंट है, क्या चीज में इंपॉर्टेंस है थायराइड ग्लैंड का, तो थायराइड ग्लैंड का इंपॉर्टेंस आप यहां पे देखिएगा। थायराइड ग्लैंड का थायरॉक्सिन, ठीक है, thyroxine is the main hormone secreted into the blood stream the thyroid gland by the thyroid gland. It plays vital role in digestion. किसमें मदद करता है? Digestion, heart and muscle function, brain development में ये हार्मोन मदद करता है, हार्ट एंड मसल फंक्शन में मदद करता है, और आपके बोन्स, हड्डियों के हेल्थ को मेंटेन करने का काम कौन करता है? थायराइड ग्लैंड करती है। याद रखिएगा, सारी इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सारी बातें। अगला सवाल बढ़ जाओ नौवें सवाल की तरफ, अगले सवाल में बढ़ जाओ नौवें सवाल की तरफ। Which one of the following, sorry yes, जोड़ों में हड्डियों की सतह को कौन नरम करता है? Which softens the, what softens the bone surface at the joint? क्या जोड़ों में हड्डी की सतह को नरम करता है? कार्टिलेज, एरियोलर, टेंडन या लिगामेंट? बताओ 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 फटाफट बताओ, और लाइक और शेयर करते रहो यार वीडियो, है ना।
बताइएगा क्या जोड़ों में हड्डी की सतह को नरम करता है? आंसर आना चाहिए। जयपाल भाई का आ गया कार्टिलेज। नेहा बहुत ही बढ़िया, उपास्थि। आपको पता है, पहली बात देखो, सवाल कुछ भी पूछ रहा हो, तुम्हें क्या करना है, अपने बेसिक नॉलेज पे फोकस करना है कि तुम्हें क्या चीजें पता है। हड्डियों से हड्डियों को जोड़ने का काम कौन करता है? कार्टिलेज करता है, तुम्हें पता है कार्टिलेज करता है, बस आंसर कार्टिलेज है, ठीक है। तो आप देखिए हड्डियां क्या होती हैं, काफी कठोर होती हैं। अगर हड्डियां कठोर ना हो, अगर हड्डियां कठोर ना हो तो आप खड़े नहीं हो सकते, और अगर कठोर कठोर हड्डियों को जोड़ दोगे तो कुछ दिन में घिस जाएंगी, कुछ दिन में टूटने पे आ जाएगा और आपको दर्द भी होगा। यानी कि दो हड्डियों को जोड़ने के लिए, अगर ये पहली हड्डी है और ये दूसरी हड्डी, अगर दो हड्डियों को जोड़ना है तो उनके बीच में क्या है, कुछ सॉफ्ट सी चीज, कुछ आरामदायक चीज होनी चाहिए जिससे वो घिसे ना एक दूसरे से। और यहीं पे होता है आर्टिकुलर कार्टिलेज। ये देख रहे हो, यही आपका कार्टिलेज होता है हड्डियों में, जो हड्डियों को हड्डियों से जोड़ता है और ये घिसती नहीं है, और क्या बना रहता है आपका सॉफ्ट, यानी कि आपका नरम सतह बनी रहती है दोनों के जोड़ों के बीच में। अगला सवाल, What is the main component of cement? ये तो भैया बहुत बेहतरीन सवाल है, इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा क्योंकि बच्चों को नहीं याद रहता और कंफ्यूज होते हैं, और उम्मीद करता हूं सभी लोग गलत भी आंसर करेंगे, कुछ सही कुछ गलत कर सकते हैं। निम्नलिखित में से सीमेंट का मुख्य घटक क्या होता है? Magnesium hydroxide, calcium carbonate, silicon dioxide या magnesium oxide, manganese oxide, sorry last option है मैंगनीज ऑक्साइड। क्या होगा आंसर बताओ भैया, बताओ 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 बताओ। दसवें का C option silicon oxide, Raj बोल रहे हैं, नेहा बोल रही है कैल्शियम कार्बोनेट। मैं सभी का आंसर देखना चाहता हूं, सभी लोगों का आंसर क्या आ रहा है इस सवाल पे। मैं सभी स्टूडेंट का देखना चाहता हूं इस सवाल पे आंसर आ क्या रहा है, फटाक से बताओ और एक बार बढ़िया से लाइक करते रहें। आंसर होगा सिलिकॉन डाइऑक्साइड। क्या होगा आंसर? आंसर होगा तुम्हारा सिलिकॉन डाइऑक्साइड, तुम्हारा करेक्ट आंसर इस सवाल का हो जाएगा। मेन कंपोनेंट क्या है? सिलिकॉन डाइऑक्साइड आपका सीमेंट का मेन कंपोनेंट है, ठीक है, याद रखिएगा। अगर हम मेन कंपोनेंट की बात करें तो ये देखो छोटी सी तुम्हारे सामने एक टेबल दिख रही है, दिख रही है छोटी सी टेबल, देखना इसमें सबसे ज्यादा कैल्शियम ऑक्साइड होता है, लेकिन ऑप्शन में कैल्शियम ऑक्साइड तो कहीं पे दिया नहीं है। ऑप्शन में कहीं कैल्शियम ऑक्साइड दिया है क्या? नहीं दिया है। तो कैल्शियम ऑक्साइड कितना परसेंट होता है सर? चौंसठ दशमलव एक आठ परसेंट होता है। सिलिकॉन डाइऑक्साइड उसके बाद सबसे ज्यादा होता है करीब बाईस प्रतिशत। तो सेकंड नंबर पे कौन है? Silicon dioxide. फिर क्या है? एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है तीन साढ़े तीन प्रतिशत, फिर फेरिक ऑक्साइड, सल्फर ट्राइऑक्साइड और ये सारी चीजें होती हैं। जो जिप्सम है वो बहुत कम मात्रा में मौजूद होता है। कैल्शियम कार्बोनेट डाईहाइड्रेट है ना, जो आपका होता है आपका बहुत कम मात्रा में मौजूद होता है, जिप्सम जिसे हम कहते हैं, ठीक है। अगला सवाल, <clears throat> The empirical formula of the compound is CH2O। बहुत अच्छा सवाल है आपका। मूलानुपाती सूत्र, यौगिक का मूलानुपाती सूत्र CH2O है। इसका वाष्प घनत्व 90 है, इसका वाष्प घनत्व 90 है, इसका इसका वेपर डेंसिटी 90 है। आपको बताना है मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होगा उस कंपाउंड का, मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होगा कंपाउंड का। ठीक है, चलो यार आज तुम लोग सेशन में फोकस कर नहीं रहे हो यार। फ्राइडे सैटरडे आते आते तुम्हारा पूरा ना एनर्जी एनर्जी सब डाउन हो जाती है ना। तुम वीडियो लाइक करते हो ना तुम वीडियो में रुकते हो ना तुम देखते हो, ए? ऐसा क्या है, ए? तुम्हारे लिए तो हर दिन वही होना चाहिए ना, एक जैसा होना चाहिए, उतने ही जोश से पढ़ना चाहिए हर दिन। चलो दिव्यांशु गुड मॉर्निंग मेरे भाई, आ जाओ। चलो फटाफट क्या होगा आंसर बताओ यार, आंसर बताओ, फोकस करो। <clears throat> इंपेरिकल फार्मूला दिया है CH2O, vapour density 90 दी है, मॉलिक्यूलर फार्मूला पूछा है। देखो पहली बात तो ये जानो तुम, एक और बात जानो, क्या जानोगे, यहां पे मैं लिख देता हूं वेपर डेंसिटी जो होता है वो मॉलिक्यूलर वेट का आधा होता है। क्या होता है? मॉलिक्यूलर वेट का आधा होता है। ये वेपर डेंसिटी 90 दी हुई है, यानी मॉलिक्यूलर वेट जो, जो हो जाएगा वो हो जाएगा 180 ग्राम। क्या हो जाएगा? 180 ग्राम। मॉलिक्यूलर वेट कितना हो जाएगा? 180 ग्राम। अगर आप ये भी जानते कि वेपर डेंसिटी मॉलिक्यूलर वेट का आधा होता है तो 180 ग्राम आता, तो आप जान जाते हो ग्लूकोज का जो मॉलिक्यूलर वेट है वो कितना होता है, 180 ग्राम का। वो कितना होता है? 180 ग्राम का। अगर ये नहीं जानते तो फिर कैसे करोगे? दूसरा तरीका इस सवाल को करने का क्या है, देखिए इंपीरिकल फॉर्मूला क्या होता है ना, जो आपका समान मूलानुपाती सूत्र है वो क्या होता है, किसी भी यौगिक में, सुनिएगा मेरी बात, किसी भी यौगिक में जो मौजूद परमाणु होते हैं उन परमाणुओं का सरलतम अनुपात इंपीरिकल फॉर्मूला कहलाता है। क्या बोला कि कोई भी कोई भी आपका मॉलिक्यूल है उसमें प्रेजेंट एटम, उसमें प्रेजेंट परमाणु, उनके बीच में सिंपलेस्ट रेशियो क्या है, वो किस रेशियो में प्रेजेंट है, सबसे सरलतम अनुपात क्या है, वो कहलाता है इंपीरिकल फॉर्मूला। यानी कि अगर मैं इनके बीच का अनुपात निकालूं तो 6 कार्बन है, 12 हाइड्रोजन है, 6 ऑक्सीजन है, अनुपात सरलतम अनुपात है 1 से 2 से 1 का। सरलतम अनुपात क्या है? 1 से 2 के 1 का। यहां पे सरलतम अनुपात क्या है? 1 से 2 से 1 का। तो आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन। अगर इसमें देखोगे सरलतम अनुपात अगर निकालोगे 6 से 10 से 4 का है, सरलतम अनुपात आएगा 2 से 5 से सॉरी 3 से 5 से 2 का। इनके बीच में क्या आएगा आपका? 3 से 5 से 3 का।
यहां पे क्या आएगा आपका तीन से छह से दो का, तो कहीं पे आ रहा है क्या, एक से दो से एक का अनुपात नहीं आ रहा, पहले ऑप्शन बस में आ रहा है, तो इंपेरिकल फॉर्मूला के अकॉर्डिंग ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसी तरह से और इंपेरिकल फॉर्मूला आप देख लो, जैसे आपका यहाँ पे एन टू ओ फोर है, इसका इंपेरिकल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इनका रेशियो क्या है वन से टू का, यानी एक नाइट्रोजन दो ऑक्सीजन कर दो। सी सिक्स एस सिक्स जिसे कहते हैं बेंजीन, इनका इंपेरिकल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, सी एच हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इनका अनुपात क्या है, सिक्स से सिक्स का अनुपात किसके बराबर है, एक से एक के अनुपात के बराबर है। इसी तरह C two H six O two है ना, सी टू एस सिक्स आपका ओ टू यानी कि इथेनॉइक एसिड, इसका इंपेरिकल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, रेशियो निकाल लो कितना आएगा, एक से तीन से आ, एक से तीन से एक का। ये भी देखो एक है, हाइड्रोजन कितना है तीन है, ऑक्सीजन कितना है एक। ठीक है, तो इनका रेशियो आपका समान है, यही इंपेरिकल फॉर्मूला होता है। क्लियर है? चलिए आज का लकी डे हो रहा है सभी लोग का। चलिए बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़े। अगला सवाल देखो, बारहवां सवाल देखो, पढ़ो आराम से। बोला है तीस किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु को दस मीटर प्रति सेकंड के एक समान वेग से <clears throat> गतिमान किया जाता है, वस्तु की गतिज ऊर्जा बताइए। An object of mass 30 kilogram is moved with a uniform velocity of 10 meter per second, the kinetic energy of the object. बहुत आसान सा सवाल है भैया, ये तो गांव का बच्चा बच्चा बता देगा, बता दो गांव के बच्चे बच्चे। <laughs> चलो नाइजीरिया युगांडा वाले बच्चे भी आंसर करेंगे फटाफट। देखो काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ एम वी स्क्वायर, बस वही लगा दो, दस का स्क्वायर हो जाता है, मास कितना हो जाएगा तीस किलोग्राम है ना, कितना आएगा आपका पंद्रह सौ जूल, कितना आएगा पंद्रह सौ जूल। ठीक है, पंद्रह सौ जूल आएगा। ये भी सवाल कोई सवाल होता है भला। अगला सवाल तेरहवां सवाल, ये भी आसान सा सवाल है, फॉर <coughs> सॉरी फॉर्मूला वाला सवाल है, फटाक से बता दो। निम्नलिखित में से कौन सा कक्षीय वेग का सही सूत्र है? <coughs> Which of the following is the correct formula for orbital velocity? A B C D, बताओ फटाफट बताओ ऑर्बिटल वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है। चलो under root G M upon R क्या होगा फॉर्मूला, कौन सा वाला, सारे में दो तीन में जी एम अपॉन आर लिखा है, ए वाला ऑप्शन है ना, ए वाला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, under root G M upon R, orbital velocity का फॉर्मूला। ऑर्बिटल वेलोसिटी होती क्या है सर, कक्षीय वेग होता क्या है? आपको पता है हमारी अर्थ है, हमारी अर्थ है, हमारी अर्थ के चारों ओर क्या कर रहे हैं सैटेलाइट, क्या करते हैं भैया, चक्कर काटते हैं ना। तो उन चक्कर काटने के लिए कोई भी सैटेलाइट अर्थ का चक्कर समुचित ढंग से, मतलब प्रॉपरली वो उसका चक्कर काटते रहे, वो पृथ्वी पे आकर के आपके सर के ऊपर गिरे नहीं, तो उसको एक न्यूनतम वेग प्रदान करना होता है, ताकि एक मिनिमम वेलोसिटी उस सैटेलाइट को दे दो ताकि वो अर्थ के चारों ओर घूमती रहे और अर्थ पे आके गिरे नहीं, उसे कहते हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी। यहाँ पे देखो ये चक्कर काट रही है ना सैटेलाइट, ये सैटेलाइट भी चक्कर काट रही है, तो ये ऑर्बिटल वेलोसिटी कहलाती है we orbital. ये होता है under root G M upon R. अब यहाँ पे समझने वाली बात है कि जी क्या है, आर क्या है। जो आर है ना, मान लीजिए ये सैटेलाइट यहाँ पे है, ये क्या है आपकी सैटेलाइट, तो पृथ्वी के केंद्र से, ये बात याद रखिएगा, पृथ्वी के केंद्र से उस सैटेलाइट की दूरी आर डिस्टेंस होती है, ठीक है। तो जो आपका पृथ्वी का सेंटर है ना, जो आपका पृथ्वी का सेंटर है, केंद्र है, और जहां पे आपकी सैटेलाइट है, जहां पे आपकी सैटेलाइट है, उनके बीच की जो दूरी है वो कहलाती है आर। जो एम है वो होता है मास ऑफ अर्थ। अगर हम पृथ्वी की बात कर रहे हैं तो मास ऑफ अर्थ होता है एम, और जो जी है वो गुरुत्वाकर्षण के द्वारा त्वरण होता है 6.67 into ten to power minus eleven newton metre square per kilogram square. तो इसमें कई बार आपसे पेपर में ये पूछा जाता है कि जो ये आर है ये वास्तविक रूप से किस चीज़ की दूरी है, जो आर है ये वास्तविक रूप से किस चीज़ की दूरी है, आपसे पेपर में ये भी पूछा जाता है। इसीलिए मैंने बताया केंद्र से सैटेलाइट की दूरी ही आर होती है। क्लियर है? चलें, सभी को क्लियर है यहाँ पे, बहुत ही बढ़िया। जी जी है सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जिसका मान होता है 6.67 into ten to power minus eleven newton metre square per kilogram square. Clear है? चलो फटाफट एक बार लाइक करेंगे सभी मेरे भाई, है ना। जो भी लोग देख रहे हो यार, अगर सेशन में मजा आ रहा है तो जरूर करो, तुम्हारा पैसा नहीं लग रहा है, है ना। तुम्हारा अगर लाइक दबाते हो तो तुम्हारा पैसा बिल्कुल नहीं लगेगा, और लगेगा तो मैं तुम्हें पर्सनली पेटीएम करूंगा, है ना। मानव हथेली में कितने इंटरमीडिएट फेलेंजीज होते हैं बताओ? ये बढ़िया सवाल है भैया, ये बढ़िया सवाल है, मार्क कर लेना। इसमें जितनी चीजें बताऊंगा सारी चीजें याद कर लेना। तुम पढ़ लो, पढ़ लो, पेपर में यही सारे सवाल आने हैं, है ना, रोना मैं नहीं बैठ के। How many intermediate phalanges are present in human palm? तुम्हारे हाथ में बहुत सारी हड्डियां हैं, इसमें से हर हड्डी का अलग अलग नाम है। इसमें मैं इंटरमीडिएट फेलेंजीज, उंगलियों में मौजूद होती हैं फेलेंजीज बोन्स, कौन सी इंटरमीडिएट फेलेंजीज हैं, कितनी इंटरमीडिएट फेलेंजीज हैं? आंसर हो जाएगा पांच। नहीं, पांच नहीं होगा, चार होगा गुरु, है ना। कितना होगा? पांच नहीं होगा, चार होगा। यही तो दिक्कत है। जब मैंने आपको स्केलेटल सिस्टम पढ़ाया था तब तुम कहाँ थे, तुम्हारा ध्यान नहीं रहा होगा क्लास में। ये तुम्हारा क्या है? हाथ का कंकाल।
दिख रहा है, ये हाथ का कंकाल है। अब मेरी बात को सुनना, ये इसके नीचे तुम्हारा हाथ है, इसके नीचे ये कलाई है। ये क्या है तुम्हारी, इसे हम कहते हैं रिस्ट, यानी कि ये हमारी कलाई है हाथ की, रिस्ट। रिस्ट में कार्पल हड्डियां होती हैं, कार्पल्स हड्डियां होती हैं। कितनी हड्डियां होती हैं रिस्ट में? आठ हड्डियां होती हैं। अब ये वाला भाग देखो, ये कहलाता है हमारा हथेली, ये वाला भाग है, ये वाला है ना, ये वाला भाग क्या कहलाता है? मेटाकार्पल। क्या कहलाता है? मेटाकार्पल। कितनी बोन्स होती हैं? पांच होती हैं। फिर अब देखो यहां से शुरू हो गई तुम्हारी उंगली। अब ये देखो, ये है तुम्हारी एक उंगली, ठीक है, ये तुम्हारी दूसरी उंगली, ये तुम्हारी तीसरी उंगली, ये चौथी उंगली और ये तुम्हारा हो गया अंगूठा, ठीक है। तो अंगूठे में इंटरमीडिएट फेलेंजीज नहीं होती, ये बीच वाला नहीं होता। तुम अपना अंगूठा खुद देखो, अभी अपने देखो, हमारे उंगलियों में एक दो और तीन, एक दो और तीन, तीन पार्ट है, लेकिन अंगूठे में देखो केवल एक पार्ट ऊपर वाला नीचे वाला, यानी कि इंटरमीडिएट फेलेंजीज नहीं है। हम अपनी उंगलियों को कहते क्या है, हम अपनी उंगलियों को कहते क्या है? फेलेंजीज। हिंदी इंग्लिश में सेम मिलेगा आपको लिखा हुआ। हम अपनी उंगलियों को क्या कहते हैं? फेलेंजीज बोन्स कहते हैं। लेकिन प्रॉक्सिमल फेलेंजीज कौन सी होती है? नीचे वाली। नीचे वाली कितनी होती है प्रॉक्सिमल फेलेंजीज? आपकी पांच होती है। नीचे वाली प्रॉक्सिमल फेलेंजीज कितनी होती है? पांच होती हैं। लेकिन जो इंटरमीडिएट हैं वो केवल आपकी चार उंगलियों में होती हैं। और फिर जो आपका डिस्टल फेलेंजीज हैं, जो सबसे ऊपर वाली होती हैं, वो भी आपकी पांच होती हैं, पांचों उंगली, पांचों उंगलियों में मौजूद होती हैं। क्लियर है? तो याद रखना ये बात। क्लियर है? सारी बातें याद रखना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पेपर में इसी तरह के सवाल आ जाएंगे और तुम्हारा धुआं हो जाएगा, है ना, तुम्हें कुछ नहीं आएगा वहां पे। क्लियर है? तो सारी बातें याद रखना। चलो आगे बढ़ जाओ। अगला सवाल है पंद्रहवां सवाल, Which of the following vertebrae are found in neck? निम्नलिखित में से कौन सी कशेरुका गर्दन में पाई जाती है? ये भी बताओ, ये भी बहुत शानदार सवाल है भैया, आगे के सवाल बेहतरीन है, है ना, तुम्हारा बद्धी निकल जाएगा सवालों में। बताओ वर्टिब्रेई कौन सा? देखो वर्टिब्रल कॉलम तुम्हें पता है, वर्टिब्रल कॉलम तुम्हारा रीढ़ की हड्डी वाला भाग, पूरी रीढ़ की हड्डी गर्दन से जाके कौन सी जुड़ी होती है? बताओ निम्नलिखित में से कौन सी कशेरुका गर्दन में पाई जाती है? सर्विकल, थोरैरिक, लुम्बार या नन ऑफ the above? नहीं बताओगे? नहीं बताओगे? सर्विकल, सर्विकल, ठीक है, ए ऑप्शन, कुमारी ने बी ऑप्शन किया, थोरैरिक नहीं, सर्विकल करेक्ट आंसर है। सर्विकल आपका करेक्ट आंसर सवाल का हो जाएगा। सर्वाइकल कहते हैं, सर्वाइकल या सर्विकल आप कह सकते हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो रीढ़ के हड्डी का भाग आपकी गर्दन से जाके जुड़ा होता है वो कहलाता है सर्वाइकल। ये देखो, ये तुम्हारी रीढ़ की हड्डी है। क्या है तुम्हारी? रीढ़ की हड्डी है। अब देखो रीढ़ की हड्डी अगर आप ऐसे सामने से देखोगे तो ऐसा लगेगा सीधा सीधा कुछ नीचे तक आ गया है, ऐसा नहीं होता, ये कुछ इस प्रकार से होती है। देखो ये बढ़िया, ये एकदम लचीलीदार है ना, ये तुम्हारी कमर का एरिया होता है, ये तुम्हारा पीछे वाला भाग होता है, ठीक है, कुछ इस तरह से बढ़िया लचीली होती है, है ना, एकदम बढ़िया शानदार तरीके से देख रहे हो, एकदम फिगर मेंटेन्ड है। चलो देखो अब इसमें जो ये ऊपर की हड्डी दिख रही है, ये हड्डी ऊपर की दिख रही है, देखो ये गर्दन में जाके जुड़ी हुई है तुम्हारी, कितनी दिख रही है कि नहीं? ये कहाँ जुड़ी है? ये वाली गर्दन में जाके जुड़ी है। कितनी होती हैं सर्वाइकल? सर्वाइकल हड्डियां टोटल सात होती हैं। तो क्या क्या याद रखना है? पहली बात कि तुम्हारा कशेरुका जो रीढ़ की हड्डी है, वर्टिब्रल कॉलम है, वर्टिब्रल कॉलम में तुम्हारी कौन कौन से भाग हैं, उनमें कितनी कितनी हड्डी हैं। मैंने बहुत अच्छे से पढ़ा है ये सारी चीज़ें, तुम चाहे तो सर्च करके देख लेना, ठीक है। वहां पे आप स्केलेटल सिस्टम कंकाल तंत्र By Saurabh Sir, ठीक है, तुम्हें उस वीडियो से बेस्ट वीडियो नहीं मिलेगी पूरे यूट्यूब में। तुम देखो सर्वाइकल है ना, सर्वाइकल सात। अब नीचे वाली देखो, नीचे वाली देखो, ये है जो पर्पल कलर की, ये है थोरेरिक, सबसे ज्यादा थोरेरिक होती है। कितनी होती है? बारह। कितनी होती है? थोरेरिक। ये देखो, ये बीच वाले जो पीठ में तुम्हारे होती है। फिर उसके नीचे है लुम्बार, उसके तुम्हारे पीठ में जो कमर में आता है, जो तुम्हारे कमर के पास आता है, ये कहलाता है लुम्बार। कितनी होती है लुम्बार? लुम्बार आपकी पांच होती है। फिर उसके बाद <clears throat> नीचे जो आपका होता है, जो यहाँ पे आपके बट्स से जुड़ी होती है, ये होती है सैक्रम। क्या कहते हैं? सैक्रम। कितनी होती है? ये पांच हड्डियों का फ्यूजन होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है? पांच हड्डियां फ्यूज्ड फॉर्म में रहती हैं, पांच हड्डियां जुड़ करके बनाती हैं सैक्रम। और सबसे नीचे होता है कॉकिक्स। सबसे नीचे क्या होता है? कॉकिक्स। इसमें चार हड्डियां फ्यूज होकर के रहती हैं। कितनी रहती हैं? चार हड्डियां फ्यूज होकर के रहती हैं। कितना हो गया? पांच पांच दस, बारह बाईस और सात चार ग्यारह। कितना हो गया टोटल? सात चार ग्यारह, कितना हो गया? तैंतीस। तो टोटल आपकी वर्टिब्रल कॉलम में कितनी हड्डियां होती हैं ये भी याद रख लो। टोटल वर्टिब्रल कॉलम में तैंतीस बोन्स होती हैं। कितनी होती हैं? थर्टी थ्री बोन्स होती हैं। तो ये भी याद रखना, वर्टिब्रल कॉलम में कितनी हड्डियां होती हैं? तैंतीस। सभी को जोड़ दोगे तैंतीस आ जाएगा। क्लियर है? चलिए, और हाँ, कॉकिक्स को टेल बोन भी कहा जाता है, ठीक है, टेल बोन, क्योंकि बंदर लोगों के जो पूंछ निकली होती है ना, वो आपका इसी से निकलती है, कॉकिक्स से। इंसानों में अब पूंछ नहीं होती है, लेकिन बंदरों में होती है। क्लियर है? अरे क्लियर है, आगे बढ़ जाओ अगले सवाल पे। अरे अगले सवाल पे बढ़ जाओ भैया, फोकस करो, समझो, पढ़ो, मजा आ रहा है तो लाइक करो और शेयर दबा के करो, और क्लास में रोज रहा करो। हैं? टेल बोन नहीं, tail bone. Which of the following disease is caused by the deficiency of niacin? ये तो मेरे सभी बच्चे कर देंगे आंसर, सारे गांव-गांव के बच्चे को पता है आंसर इसका। निम्नलिखित में से कौन सा रोग नियासिन की कमी से होता है? बताओ भैया। पेलाग्रा डिसीज होती है, बहुत ही बढ़िया। पेलाग्रा रोग आपका नियासिन की कमी से होता है। नियासिन क्या है? नियासिन जो है ये विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है। किसका नाम है? विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है नियासिन, और इसकी कमी से होता है पेलाग्रा डिसीज। क्लियर है? चलो अगला सवाल, बहुत आसान सा सवाल। An instrument that measures the amount of air inhaled and exhaled with each breath is called. एक उपकरण जो प्रत्येक श्वास के साथ श्वास लेने और छोड़ने वाली वायु की मात्रा को मापता है, क्या कहलाता है?
An instrument that measures the amount of air inhaled and exhaled with each breath is called sphygmomanometer, spirometer, hygrometer, stethoscope. बताओ स्टेथोस्कोप, बताओ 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 बताओ, अरे बताओ भैया फटाफट आंसर करो। हम क्या कहते हैं इसको? स्पायरोमीटर नहीं, डी ऑप्शन नहीं होगा नहीं, बी ऑप्शन होगा। स्पायरोमीटर कुछ इस प्रकार का दिखने वाला एक उपकरण है, अपने सामने देखो, ये देखो, जब जिनको कार्डियक अरेस्ट होता है, हार्ट अटैक होता है, जब या तो उनका कोई हार्ट की सर्जरी होती है, ऐसी सर्जरी होती है जिनमें उनको आ, उनका इनहेल और एक्सहेल बढ़ाना पड़ता है, उनके सांस लेने की क्षमता, सांस छोड़ने की क्षमता को बढ़ाना होता है, तब हम इस्तेमाल करते हैं स्पायरोमीटर। ये इस प्रकार का कुछ डिवाइस है, यहां से क्या होता है, फूंकते हैं, यहां से क्या होता है, ब्लो, है ना, इसको फूंका जाता है और ये आपकी गेंद ऐसे ऊपर उठा करती है, है ना, फूंकने से। तो ये गेंद को यहाँ पे टच कराना होता है, है ना, तब ये पता चलता है कि सही से आप अपने लंग्स में, फेफड़ों में हवा भर पा रहे हैं और हवा छोड़ पा रहे हैं। अगला सवाल बोला है calculate the number of atoms present in 4.6 gram of sodium. 4.6 gram sodium में मौजूद परमाणुओं की संख्या की गणना करें। 4.6 ग्राम सोडियम में मौजूद परमाणुओं की संख्या की गणना करें। कर लेगा कोई? 4.6 ग्राम सोडियम में कितनी होती है? अरे कोई करेगा? अरे कर लो यार, इतना तो कर लो। चलो 4.6 ग्राम सोडियम में मौजूद परमाणुओं की संख्या की गणना करें। चलो देखो, सिंपल सी बात है आपका, अगर मैं बात करूं सोडियम, सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 और मास नंबर 23 होता है। मैं अगर मोलर मास की बात करूं तो मैंने तुम्हें बताया है कि अगर मैं मोलर मास की, मोलर द्रव्यमान की बात करूं तो जो तुम्हारा मास नंबर होता है, जो तुम्हारा द्रव्यमान संख्या होता है, जो तुम्हारा मास नंबर होता है द्रव्यमान संख्या, उसी में ग्राम लगा दो तो मोलर मास हो जाता है। और आपको पता है मोलर मास का क्या मतलब होता है कि आपका एक मोल परमाणुओं का भार 23 ग्राम के बराबर है, यानी 6.022 into ten to power three परमाणुओं का भार किसके बराबर है? 23 ग्राम के बराबर है। किसमें? सोडियम में। किसमें? आपका सोडियम में, Na में। क्लियर है? यानी अगर मैं इसको 46 ग्राम कर दूं, अगर मैं इसको 46 ग्राम कर दूं तो ये क्या हो जाएगा? दो गुणे six point zero two two into ten to power twenty three हो जाएगा। और अगर मैं इसको 10 से डिवाइड कर दूं तो ये कितना हो जाएगा सर? 4.6 ग्राम हो जाएगा, जो सवाल में पूछा है। और इसको भी 10 से डिवाइड कर दो।
क्लियर है? तो ये 6.022 गुणे दो है, कितना आएगा? करीब 12, और ये कितना आएगा? 10, इसको डिवाइड करेगा 12 into ten to power twenty two, यानी 1.2 point two into ten to power twenty three आप लिख सकते हैं। 12 गुणे 10 की घात 22 को 1.2 point two into ten to power twenty three लिखा जा सकता है। इतने आपके क्या है, 4.6 ग्राम सोडियम में मौजूद परमाणुओं की संख्या होगी। क्लियर है यहां तक? यहां तक क्लियर है? चलो सी ऑप्शन सभी को क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है सभी मेरे भाइयों को। अगला सवाल 19वां सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य समूह पेड़ों की जड़ों से प्राप्त होता है? बताओ भैया, which of the following group of food is obtained from the roots of trees. निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य समूह पेड़ों की जड़ों से प्राप्त होता है? यानी कि जो ये आप खा रहे हो ये एक प्रकार का जड़ आप खा रहे हो। क्या खा रहे हो? एक प्रकार की जड़ आप खा रहे हो, ठीक है। चलो, एक प्रकार की जो आप खा रहे हो ये क्या खा रहे हो? जड़ खा रहे हो, ठीक है। चलो यार एक बार बढ़िया से लाइक करो यार वीडियो, मैं चाहता हूं यार थर्टी यार करो यार एटलीस्ट तो यार तुम मेरी मेहनत को इतनी इज्जत दे नहीं रहे हो जितनी मैं मेहनत कर रहा हूं, ये बात तुम जान लो, ठीक है। ये बात तुम जान लो, जितना मैं मेहनत कर रहा हूं उतनी इज्जत तुम मेरी मेहनत को दे नहीं रहे हो। ऑप्शन है डी ऑप्शन, और कोई नहीं है ना, ये बात मेरे को याद रहेगी, ठीक है। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य समूह पेड़ों की जड़ों से प्राप्त होता है? रेडिश, टर्निप और कैरेट। आपको पता है जो गाजर है, गाजर है ये जड़ है, है ना, और आपका टर्निप यानी कि जो सलजम जो आप खाते हो ना, सलजम, वो भी आपका क्या है, जड़ है, और मूली यानी रेडिश भी आपकी जड़ है। पालक, पत्ता गोभी, धनिया, है ना, स्पाइनेच हो गया, आ, आपका कैबेज हो गया, कोरिएंडर हो गया, ये क्या हो गया? ये एक प्रकार की पत्तियां होती हैं। क्या होती हैं? लीफ होती हैं। क्या होती हैं? आप क्या खाते हो? लीफ खाते हो, पत्तियां खाते हो। आपका आलू, आम, ब्रोकली, ये क्या है? तना है। आलू क्या है? आपका तना है, ठीक है, ये स्टेम है, है ना। मैंगो का पेड़ होता है, जो ब्रोकली होता है वो स्टेम, आलू आपको पता है ना तना वाला भाग होता है, तना वाला भाग होता है। फिर इसके बाद गन्ना, प्याज और चुकंदर, गन्ना, प्याज और जो आप चुकंदर खाते हो, है ना, ये भी एक प्रकार का क्या है, ये भी एक प्रकार का आपका तने में ही आ जाता है ना। प्याज, अनियन और अनियन तो मॉडिफाइड रूट में आती है, जो चुकंदर होता है वो आपका तने में आ जाता है, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। सीधे सीधे यार कैरेट दिख रहा है ना, कैरेट दिख रहा है तो आंसर कैरेट ही हो जाएगा, है ना। चलो, हाँ, मूंगफली भी जड़ में लगती है। चलो, एक कण का वेग v बराबर ए टी प्लस बी के रूप में बदलता है। एक कण का वेग v बराबर ए टी प्लस बी के रूप में बदलता है, कण का त्वरण क्या होगा? कण का त्वरण ज्ञात करिए।
फटाफट बताओ। देखो सिंपल सा बात है, v बराबर v बराबर क्या दिया हुआ है तुम्हारा, at plus B दिया हुआ है, v बराबर at plus d दिया है। एक्सेलरेशन होता है dv by D T. Acceleration क्या होता है, dv by D T, यानी आप इसका समय के रिस्पेक्ट में इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो इसका तो डिफ्रेंसिएशन आएगा जीरो और इसका डिफ्रेंसिएशन आएगा a, यानी कि जो तुम्हारा त्वरण है यानी एक्सेलरेशन है वो किसके बराबर आ जाएगा, a के बराबर आ जाएगा। एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, dv by D T, कितना आएगा यहाँ पे, a के बराबर, यानी एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट। एक्सेलरेशन क्या है तुम्हारा, कांस्टेंट यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, चलो अगला सवाल, चलो अगला सवाल इक्कीसवां सवाल, the cytoplasmic connection between adjacent cells is called. आसन्न कोशिकाओं के बीच साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन को क्या कहा जाता है? आसन्न कोशिकाओं के बीच साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन को क्या कहा जाता है? Just cytoplasmic connection between adjacent cells is called symplasm, plasmel, plasmalemma, plasma membrane या प्लाज्मोडेस्माटा। बताओ। आसन्न कोशिकाएं, द एडजेसेंट सेल्स के साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन को क्या कहा जाता है? बहुत अच्छा सवाल है। इसको बोला जाता है प्लाज्मोडेस्माटा। क्या बोला जाता है? प्लाज्मोडेस्माटा बोला जाता है। देखो ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे आप फिगर में देखो, ठीक है, दो आपके प्लांट सेल हैं। ये वाला प्लांट सेल पहला प्लांट सेल है, ये वाला जो प्लांट सेल है ये दूसरा प्लांट सेल है। ये तो आपकी हो गई हरी हरी क्या हो गई, सेल वॉल हो गई। यहाँ पे जो दिख रही है ये आपकी हरी हरी क्या हो गई यहाँ पे, एक सेकेंड, हाँ ये जो हरा हरा दिख रहा है ना, ये वाला हरा हरा, ये वाला भाग क्या है तुम्हारा, सेल वॉल है। और आपका जो ये येलो येलो दिख रहा है यहाँ पे देखो, ये वाला जो भाग दिख रहा है, अरे ये तो ज़्यादा हो गया, इसको इरेज कर देते हैं। हाँ ये वाला जो भाग दिख रहा है, ये वाला भाग, ये वाला भाग तुम्हारा सेल मेम्ब्रेन है। अब ये वाला पहले वाले प्लांट सेल में देखो, ये भी सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है। तो ऊपर पहला वाला प्लांट सेल, दूसरा वाला प्लांट सेल। अब सेल मेम्ब्रेन के बीच में ये देख रहे हो कनेक्शन है, सेल मेम्ब्रेन के बीच में यहाँ पे तुम्हें कनेक्शन दिख रहा है, यही कनेक्शन, यही जो कनेक्शन है, ये कनेक्शन कहलाता है प्लाज्मोडेस्माटा। क्या कहलाता है? प्लाज्मोडेस्माटा। क्यों होता है? ताकि कोई भी पदार्थ, कोई भी पदार्थ इस सेल से दूसरे सेल में जा सके, कोई भी इंपॉर्टेंट, कोई भी इंपॉर्टेंट सब्सटेंस है वो एक सेल से दूसरे सेल में जा सके। Allows the movement of substances as required. Clear? Plasmodesmata उसको कहते हैं। चलो, which bone is found in arm? बाह में कौन सी हड्डी पाई जाती है? देखो तुम्हारे हाथ की एक हड्डी यहाँ पे दिख रही है, ठीक है, ये जब तुम सीधे खड़े होते हो तो ये वाली हड्डी दिख रही है तुम्हें, और इसी तरह तुम्हारे कंधे से जुड़ी ये वाली हड्डी, ये वाली हड्डी दिख रही है कि नहीं? अरे दिख रही है कि नहीं बोलो भैया, बताओ। आर्म में ये कौन सी हड्डी पाई जाती है, नाम क्या है इस हड्डी का, बोलते क्या है इस हड्डी को?
इसको बोलते हैं कौन सी हड्डी? ये होती है ह्यूमेरस हड्डी। कौन सी होती है? ह्यूमेरस हड्डी, ठीक है, ह्यूमेरस हड्डी होती है। इसी के नीचे दो हड्डियां, तुम्हारे हाथ के ये निचला वाला हाथ है ना, यहाँ पे तो तुम्हारा हाथ हो जाएगा, ये तो तुम्हारा हाथ यहाँ से जुड़ गया, यहाँ पे दो हड्डियां होती हैं, एक कहलाती है रेडियस, क्या कहलाती है? एक रेडियस कहलाती है, ठीक है, और दूसरी वाली क्या कहलाती है? अल्ना। क्या कहलाती है? दूसरी वाली अल्ना कहलाती है। क्लियर है? याद रखिएगा, क्लियर। और कार्पल, कार्पल तो मैंने बताया था कलाई की हड्डियों को कहते हैं। कार्पल कहाँ की कहते हैं? रिस्ट बोन्स को, है ना, कलाई की हड्डियों को कार्पल कहते हैं, रिस्ट बोन्स को कार्पल कहा जाता है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, हाँ यार इस समय गर्मी बहुत पड़ रही है, है ना, राजस्थान में तो हीट वेव चल रही है। चलो आगे बढ़ो। The term halitosis denotes which of the following, which the term halitosis denote which among the following. Halitosis शब्द निम्नलिखित में से किसे दर्शाता है? हेलिटोसिस का क्या मतलब होता है? हेलिटोसिस खराब सुनवाई, bad hearing, bad breath, baldness, excessive sweating, क्या कहलाता है? और बढ़िया से एक बार लाइक कर दो यार, है ना, बढ़िया से सेशन लाइक करेंगे। बताओ क्या होता है हेलिटोसिस? हेलिटोसिस क्या होता है भैया बताइए? ये होता है सांसों का बदबूदार होना, बैड ब्रीदिंग कहलाता है हेलिटोसिस, ठीक है। सांसों का बदबूदार होना, जब आपके मुंह से बास आए, जब आपके मुंह से बास आए तब उसे क्या कहते हैं? हेलिटोसिस प्रॉब्लम कहते हैं। फॉर एग्जांपल आप गए अपनी फ्रेंड से मिलने, ठीक है, और आप बढ़िया इस तरह से खिलखिला के हंस दिए, सामने वाले का हो गया दिमाग खराब, क्योंकि आपके मुंह से आ रही थी बास उस वक्त, ठीक है, इसे कहते हैं हेलिटोसिस। अब ये होता कैसे है सर, ये कैसे होता है? तो ऐसे होता है कि आप जब ब्रश व्रश नहीं करें, सुबह उठते हैं आप, सुबह उठते हैं, आपको पहला चीज़ क्या करना चाहिए? ब्रश। लेकिन कई लोगों की आदत होती है वो चाय पीते हैं पहले, है ना, चाय पीते हैं फिर जाके ब्रश करते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है, आपके टीथ येलो होने लगते हैं और उन कारण से स्मेल आती है आपके मुंह से, ठीक है, और ऐसा लगता है कि यार सामने वाला दूध पी के आया है, पानी नहीं पिया है, ठीक है, तो उस तरह की स्मेल आती है जब आप इरेगुलरिटी रखते हैं, ठीक है, आप कुछ भी खा रहे हैं लेकिन आप ब्रश वगैरह में फोकस नहीं कर रहे, आप अपने माउथ हाइजीन में फोकस नहीं करते, है ना, हाइजीन मेंटेन नहीं करते, तब प्रॉब्लम होती है हेलिटोसिस की, और ये सांसों का बदबूदार होना कहलाता है, ठीक है, बैड ब्रीदिंग कहलाता है। क्लियर है? चलो आगे बढ़ें, अगला सवाल। Which one of the following is the most important for the growth of children up to the age of 14? 14 वर्ष की आयु तक के बच्चों के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण है? बताओ भैया। Which one of the following is the most important for the growth of children up to the age of 14? 14 साल तक के बच्चों के लिए सबसे ज्यादा क्या चीज इंपॉर्टेंट होती है?
है ना। बहुत ही बढ़िया, नीम का तो सबसे बढ़िया दातून होता है, सेंटर फ्रेश खानी चाहिए। <laughs> चलो बहुत ही बढ़िया, सेंटर फ्रेश तो खानी चाहिए। चलो यार एक बार बढ़िया से लाइक करो ना, शेयर करो बढ़िया। चलो आगे बढ़ो। चौदह वर्ष की आयु तक के लिए बच्चों के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण है? प्रोटीन बिल्कुल सबसे महत्वपूर्ण है, प्रोटीन सबसे ज्यादा चाहिए। प्रोटीन क्यों सबसे ज्यादा चाहिए सर? मसल बिल्डिंग में प्रोटीन मदद करता है, है ना। और बच्चा विकास के अवस्था में होता है, बच्चा क्या होता है? विकास की अवस्था में होता है। चौदह साल तक उसके शरीर का विकास होता है, उसकी मांसपेशियां टूटती और जुड़ती रहती हैं। तो मांसपेशियों के स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए, to maintain the health of tissues, basically हमें क्या चाहिए होता है? प्रोटीन चाहिए होता है। तो मसल बिल्डिंग, उसकी बॉडी ग्रोथ के लिए, उसका शरीर बड़ा हो सके, है ना, वो लंबा हो सके, तो उसका कब होगा? जब टिश्यू टूटेंगे। टिश्यू किससे बने? कोशिकाओं से। तो जब कोशिकाएं बड़ी होंगी, कोशिकाएं टूटेंगी, तो टिश्यूज टूटेंगे, टिश्यू बड़े होंगे, और उनके स्वास्थ्य को मेंटेन करने के लिए प्रोटीन की आवश्यकता होती है सबसे ज्यादा चौदह साल तक के बच्चों के लिए। और आज का पच्चीसवां सवाल, what is the name of acid in tamarind? इमली में अम्ल का क्या नाम है? इमली बहुत खाते हो तुम, हैं? गाना सुने हो ना, इमली का बूटा बेरी का पेड़, है ना, खट्टी इमली मीठे बेर, इस जंगल में हैं दो शेर, चल घर जल्दी हो गई देर। देखो याद आ गया, बचपन में गाते थे। बताओ भैया कौन सा होता है? अरे बोल दो, नहीं बोलोगे? टार्टरिक एसिड, बहुत ही बढ़िया, टार्टरिक अम्ल, ठीक है। क्या होगा? टार्टरिक अम्ल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? टार्टरिक अम्ल हो जाएगा, है ना। लैक्टिक एसिड कहाँ पाई जाती है? दूध में। कहाँ पाई जाती है? मिल्क में पाई जाती है। फॉर्मिक एसिड कहाँ पाई जाती है? चींटियों में पाई जाती है, जो आंट बाइट है ना, आंट बाइट चींटियों में होती है, चींटी जब डंक मार देती है। सिरका अम्ल, एसिटिक एसिड कहाँ पाई जाती है? सिरका में पाई जाती है, यानी कि विनेगर में पाई जाती है, है ना, विनेगर में पाई जाती है, विनेगर। क्लियर है? क्लियर है? चलें आगे बढ़ें। चलो ठीक है, तो यहीं पे ख़त्म करते हैं आज की क्लास को, है भैया। आरबीआई असिस्टेंट का तो ठीक ही है, क्रांति बैच भी सर का शानदार है, सौरभ कोड यूज़ करते रहो, डिस्काउंट लेते रहो मैक्सिमम हर तरह के। कोई भी Oliveboard का कोर्स, कोई भी Oliveboard का मॉक टेस्ट, किसी भी तरह का सब्सक्रिप्शन अगर आप परचेज करते हैं, जो कि आपको करना भी चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि वाकई में आपका सिलेक्शन हो। देखिए जो बच्चे रैंक लाते हैं, रैंक ऐसा नहीं आता कि बस आ जाती है, वो भी मेहनत करते हैं, ठीक है। और तो उसके लिए आपको रहना है, ऐसे टीचर्स से आप जुड़िए जो कि आपको आपकी ड्रीम पोस्ट तक ले जाएं, रैंक तक ले जाएं। तो उसके लिए Oliveboard से जुड़ना पड़ेगा। सौरभ कोड का इस्तेमाल करते रहिए। उम्मीद करता हूँ सभी को मज़ा आया होगा। तो सेशन लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, है ना। और जोश तो तुम्हारा आजकल दिखता नहीं है, लेकिन फिर भी एक बार बढ़िया से लाइक और शेयर कर देना। Science by Saurabh sir Telegram group है उन सभी स्टूडेंट के लिए जो नए हैं और पढ़ना चाहते हैं साइंस मेरे से और इन सारी क्लासेस की पीडीएफ चाहते हैं, तो वो science by Saurabh sir Telegram group में जरूर आए, ठीक है। चलो तो एक बार बढ़िया से सब लोग लाइक कर दो जितने लोगों ने नहीं किया हो, है ना, दबा दो यार। और मिलते हैं अगली क्लास में, ख्याल रखिएगा, take care and bye bye.